Hello दोस्तों, welcome back to crazytronics. आज के इस tutorial में हम arduino के साथ में IR sensor को इंटरफेस करेंगे और इन दोनों को इंटरफेस करके हम motion detector बनाने वाले हैं। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस project को बनाने के लिए हमको जो इलेक्ट्रॉनिक्स की components की ज़रूरत है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए breadboard, उसके बाद में हमें चाहिए arduino, IR sensor, LED और Jumper cable. दोस्तों, अब हम इसका सर्किट डायग्राम देख लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमें इस सर्किट डायग्राम को फॉलो करके सर्किट को बनाना है। तो आइए हम जल्दी से सर्किट को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम breadboard ले लेंगे। breadboard में हम IR sensor को इस तरह से लगा देंगे। अब इसके बाद में हम arduino लेंगे और arduino की 5 वोल्ट की पिन को IR sensor की वीसीसी पिन से कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद में मैं जंपर केबल लूँगा और इस जंपर केबल की हेल्प से arduino की ग्राउंड पिन को IR sensor की ग्राउंड पिन से कनेक्ट कर दूंगा। ये देखिए इस तरह से। अब इसके बाद में मैं IR sensor के आउटपुट पिन को arduino की किसी भी डिजिटल पिन से कनेक्ट कर दूंगा। यहाँ पर मैंने आउटपुट पिन को arduino की पिन नंबर 8 से कनेक्ट किया हूँ। इसके बाद में मैं LED लूँगा और LED को breadboard पर लगा दूंगा और जंपर केबल की हेल्प से LED के पॉजिटिव टर्मिनल को arduino की पिन नंबर 13 से कनेक्ट कर दूंगा और जो LED का नेगेटिव टर्मिनल है उसको arduino के ग्राउंड से कनेक्ट कर दूंगा। ये देखिए इस तरह से हमारा सर्किट पूरा हो चुका है। दोस्तों, अब बारी आती है programming की। programming के लिए मैं अपने पीसी में arduino IDE software open कर लूँगा और न्यू फाइल पर क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर मैं प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करूँगा। यहाँ पर मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा जिसका नाम है IR और इस वेरिएबल का डेटा टाइप रहेगा इंटीजर। इसके बाद में मैं वॉइड सेटअप में लिखूंगा पिन मोड 8 इनपुट। यहाँ पर मैंने पिन नंबर 8 को इनपुट डिक्लेयर करवाया हूँ जिसमें कि मैं IR sensor का इनपुट दूंगा। इसके बाद मैं लिखूंगा पिन मोड 13 आउटपुट। पिन 13 से हम आउटपुट लेंगे और ये आउटपुट LED में जाएगा। इसके बाद में मैं जाऊंगा वॉइड लूप में। वॉइड लूप में मैं लिखूंगा IR equals to digital read 8। दोस्तों, IR sensor का जो भी डेटा है, चाहे वो हाई हो या फिर लो हो, ये डेटा IR वाला जो वेरिएबल है इसमें स्टोर होगा। दोस्तों, IR sensor क्या होता है और ये किस तरह से काम करता है इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ। आप चाहे तो आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि IR sensor दो टाइप का रहता है, एक एक्टिव लो और दूसरा एक्टिव हाई IR sensor. मेरे पास यहाँ पर एक्टिव लो IR sensor है, तो अब मैं इसके हिसाब से प्रोग्राम लिखूंगा। इसके लिए मैं if statement का यूज़ करूंगा। दोस्तों, अगर आपको नहीं पता कि if statement क्या होता है तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हूँ। आप चाहे तो आई बटन पर क्लिक करके if statement का वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा if IR equals to high.
और इस लूप के अंदर मैं लिख लूँगा डिजिटल राइट थर्टीन लो। इसका मतलब ये है कि जब हमने IR sensor के सामने कोई भी ऑब्जेक्ट को नहीं रखा है तब पिन नंबर थर्टीन से लो आउटपुट मिलेगा। इसका मतलब कि LED ऑफ रहेगा। अब ठीक इसका अपोजिट हम नीचे में लिखेंगे if I R equals to low digital write thirteen high. इसका मतलब ये है कि जब हमने IR sensor के सामने कोई ऑब्जेक्ट रखे हैं तब arduino की पिन नंबर एट पर लो इनपुट जाएगा और ये लो इनपुट आईआर वेरिएबल में स्टोर होगा और जब आईआर वेरिएबल में लो वैल्यू स्टोर होगी तब LED ऑन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने इस लूप के अंदर में लिखी है डिजिटल राइट थर्टीन हाई। दोस्तों हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इसको कंपाइल करूँगा। कंपाइल करने के पहले हमें इसे सेव करना पड़ेगा और सेव करने के लिए मैं इसका नाम लिख लूँगा I R plus Arduino. जैसे ही मैं सेव पर क्लिक करता हूँ तो ये कंपाइल होना चालू हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर एरर आ जाता है क्योंकि मैंने यहाँ पर सेमी कॉलम नहीं लगाया हूँ, तो यहाँ पर मैं सेमी कॉलम लगा दूंगा। अब ये कंपाइल हो जाएगा बिना एरर के। दोस्तों ये कंपाइल हो चुका है। अब मैं अपलोड पर क्लिक करूँगा। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोग्राम अपलोड हो रहा है arduino में और प्रोग्राम अपलोड हो चुका है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं, जैसे ही मैं अपना हाथ लेकर जाता हूँ IR sensor के ऊपर में, वैसे ही LED ऑन हो जाता है और जैसे ही मैं अपना हाथ हटा देता हूँ तब LED ऑफ हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह से हमने इस वीडियो में IR sensor और arduino की हेल्प से motion detector बनाए हैं। अगर आपको इस वीडियो में अभी भी कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप इसी तरह के arduino के प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं, arduino की बेसिक सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि हम जब भी arduino से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.